तो गाइस अब हम आपको दिखा रहे हैं चक्की महल। यहाँ पर जो है चक्की पिसाई का काम करते थे उस समय, क्योंकि काफ़ी जनता रहती थी इस किले में और यहाँ पर जो है गेहूँ की पिसाई हुआ करती थी। और सामने आपको देख सकते हैं काफ़ी तोपें दिखाई दे रही हैं इस जगह पर मुझे, और ये सारी जो हैं ये तोपें ही तोपें रखी हुई हैं। तो गाइस इस वीडियो में हम कवर करेंगे छीप महल, जहां पर चंदन की पिसाई हुआ करती थी, और इसके बाद हम चक्की महल देखेंगे जहां पर गेहूं की पिसाई हुआ करती थी, और इसके बाद हम कचहरी महल देखेंगे जहां पर राजा अपनी सभा लिया करते थे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और एक एक हिस्सा हम कवर करेंगे Neerajtrip vlog channel में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अब हम आपको दिखाने वाले हैं छीप महल। और छीप महल यहाँ पर जो है वो आम जनता रहती थी। इस ये पूरा जो महल है यही है छीप महल। और आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये लिखा हुआ है छीप महल, ये लिखा हुआ है छीप महल। तो चलिए अब हम आपको पूरा इसका इतिहास बताएं, ये महल छीप महल क्यों बना, कैसे क्या हुआ। तो गाइस यहाँ पर जो है पूरी जनता रहती थी, आम जनता इस किले की। और यहीं पर जो कमरे बने हुए आपको देख सकते हैं, यहाँ पर एक कमरे बने, यहाँ पर बने हुए हैं। और इस समय जो कमरे बने हुए हैं वो अंदर की तरफ जो टूट चुके हैं, खंडर जैसा बन चुका है इस समय। आप पूरा देख सकते हैं ये हिस्सा और ये भी हिस्सा है, आप देख सकते हैं। तो चलिए हम आपको और इस जगह के बारे में बताएं। तो गाइस ये जो जगह आप देख सकते हैं, यहाँ पर उस समय पानी भरा रहता था और यहाँ से पानी इस तरफ आया करता था, ऐसा ही उस तरफ बना हुआ है। और तो गाइस हम आपको बता दें कि इस जगह पे क्या होता था, छीप महल इसीलिए पड़ता था नाम इसका। यहाँ पर पिसाई का काम होता था। यहाँ पर जो है चंदन पीसा करते थे, यहाँ पर जो है चंदन पीसा करते थे। और वो जगह मैं आपको बता दूं कहाँ पर चंदन पीसा करते थे। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, यहाँ पर चंदन पिसाई का काम हुआ करता था। तो गाइस यहाँ पर चंदन पीसा करते थे और इस जगह पर स्टोर किया करते थे। तो गाइस इस जगह पर स्टोर किया करते थे और यहाँ पर आम जनता को जो है वो चंदन से तिलक हुआ करता था। और यही वो जगह है, इसीलिए इस जगह का नाम छीप महल पड़ा। और गाइस इसका जो डिज़ाइन आपको देखने के लिए मिल रहा है वो एक शीप के आकार का है, शीप के आकार का एक डिज़ाइन है। यही वो जगह है पूरी, आप देख सकते हैं।
फूल जैसा लगता है।
और एक फूल की तरह दिखाई देता है ये डिज़ाइन, यहीं पर चंदन। तो गाइस अब हम आपको दिखा रहे हैं चक्की महल। यहाँ पर जो है चक्की पिसाई का काम करते थे उस समय, क्योंकि काफ़ी जनता रहती थी इस किले में और यहाँ पर जो है गेहूँ की पिसाई हुआ करती थी। तो गाइस यही वो जगह है चक्की महल। यहाँ पर लोग बाग रहा करते थे और यहीं पर चक्की पीसा करते थे, गेहूँ की पिसाई हुआ करती थी। और ये जो बने हुए आपको खंभे दिख रहे हैं, ये लोहे, ये ये गाइस पत्थर के खंभे बने हुए हैं, काफ़ी मजबूत ये खंभे हैं। उस समय पिलर का काम किया करते थे और ये भी आप देख सकते हैं। तो गाइस आपने ये जो एरिया है, ये जगह पूरी आपने देख ली। यहाँ पर जो पीछे देख सकते हैं ये आप जगह, यहाँ पर उस पिसाई का काम किया करते थे और यहीं पर जो है एक अनाज का स्टोर किए करके रखा करते थे यहीं पर। और मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ उस समय की चक्की, और यहीं पर चक्की पिसाई का काम किया करते थे।
ये रखा पाट।
ये आप देख सकते हैं सामने, यही है वो जगह। और यहाँ पर आपको एक पत्थर भी दिख रहा होगा पार्ट, जहाँ यहीं पर चक्की पीसने का काम किया करते थे।
तो भर जात हो गई
तो गाइस यही है वो चक्की उस समय की, और ऐसा होता था। पर ये जो है ये बड़ा रूप है चक्की का, यहीं पर पिसाई होती थी और इसी जगह से हम चक्की आटा निकाल लिया करते थे।
जी चक्की का पाट रखा है।
बता दिया। तो गाइस अब हम देखेंगे कचहरी महल। कचहरी महल में क्या होता था, कचहरी महल में राजा जो है वो सभा लिया करते थे और जनता की सुनवाई के लिए भी आ, काम होता था इधर। तो चलिए अब हम अंदर की तरफ चलते हैं और इस जगह को पूरी तरीके से हम आपको दिखाते हैं। तो गाइस यही वो गेट है मेन कचहरी महल जिसे हम बोलते हैं। यहाँ पर वही सैनिक ही खड़े हुआ करते थे और अंदर जाने के लिए। और यहाँ पर कुछ लिखा भी हुआ है कचहरी महल।
सोलहवीं शताब्दी।
तो यही महल के हम अंदर जाते हुए और कुछ और कुछ हमें मूर्तियाँ देखने को मिली हैं इस जगह पे रखी हैं डिज़ाइन के तौर पर, ये आप देख सकते हैं।
कछवाहा राजा को उल्लेख कर कर ले।
और मैं आपको बता दूँ, आ, ये जो कचहरी महल है सोलहवीं शताब्दी में कछवाहा वंश के राजाओं ने बनवाया था इसको। आ, अपनी सभा लिया करते थे यहीं पर बैठकर। और सामने आपको देख सकते हैं काफ़ी तोपें दिखाई दे रही हैं इस जगह पर मुझे।
और ये सारी जो हैं ये तोपें ही तोपें रखी हुई हैं और कुछ इस तरफ़ भी सुनवाई हुआ करती थी राजाओं की।
चौदह तोपें रखी हैं।
और इस जगह पर जो रखी हैं वो चौदह तोपें रखी हुई हैं, पूरी गोलाई में रखी हैं और बीच में एक सुंदर सा आपको स्टो स्पॉट दिखाई दे रहा है और उस समय का ये झरना कह सकते हैं हम, उस समय ये झरना रह रह चुका होगा और आसपास सारी तोपें रखी हैं इस जगह पे। तो गाइस आप पूरा देख सकते हैं यहाँ पर जगह जगह तोपे ही तोपे आपको दिखा सकते हैं। और हम आपको बता दें तोप चलती कैसे है। तो इस जगह पर जो है अंदर बारूद भरा करते थे, कम से कम नहीं तो वो जहाँ पे बत्ती लगाते हैं वहाँ तक, और एक गोला यहाँ पे लगाया जाता है जो कि लोहे का गोला हुआ करता था। और मैं आपको बता दूँ यहाँ पर जो बत्ती है, यहाँ पर बत्ती लगाकर और वो गोला फेंकता था और सामने जो भी आता था इमारत वगैरह वो गिर जाती थी। तो चलिए हम आपको बता दें कि राजा कहाँ पर बैठते थे उस समय। तो गाइज़ राजा जो है वो यहाँ पर बैठा करते थे, आपको सामने जगह दिख रही होगी। यहीं पर राजा बैठकर अपनी जनता की सुनवाई किया करते थे और आपको नीचे जो है वो मूर्ति दिख जाएगी। यहीं पर बैठकर जो है आम जनता की सुनवाई हुआ करती थी। तो एक नज़र आप पूरे एक हिस्से की मान लीजिए, पूरा जो ओवरऑल व्यू है इस जगह का। और कुछ हिस्सा हमें ये भी दिखाई दे रहा है इस जगह का। और यहाँ पर भी एक खूबसूरत झरना जो है वो मुझे दिखाई दे रहा है और काफ़ी एक खूबसूरत व्यू निकल के आता है इस जगह का। आप पूरा शहर देख सकते हैं, narwar जो एरिया है ये आप देख सकते हैं। ये जो है ये कचेरी का पीछे वाला हिस्सा है और इसी जगह पे यहाँ पर दूर तक हमें।
बाँध भी है इस जगह पर और यहीं से नहर गई है निकलती हुई, जो कि यहाँ से ग्वालियर की तरफ गई है निकलती हुई। तो गाइस बस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।